एवं सावन महीने के सोमवार को आज धार्मिक महिलाओ के समूह ने तीर्थ राज प्रयाग पुशकर के पास तित्क शीर सागर व देव्यानी तीरत स्थल सामभर जाकर भगवान शिप की पूजा आराधना कर परिवार के सुक, सम्रधी की मंगल कामनाएं की. अधिक मास के कारण तीरत स्थल पर जल्स नान कर जरूरत मंदों को दान पुन्य किया. महिलाओं ने बताया कि सावन का महीना शिप जी की आराधना के लिए सर्वश्रेश्ट महीना माना जाता है क्योंकि ऐसी मान्यता है कि सावन के महीने में भगवान शिप जल्द प्रसन होकर सभी तरह की मनोकामनाओं को पूरा करते हैं. श्रावन के महीने में तो हर दिन शिव जी और माता पार्वती की पूजा होती है, लेकिन सावन सोमवार का व्रत बहुत ही खास रहता है शास्त्रों में सोमवार का दिन भगवान शिव को समर्पित होता है इस कारण से सावन सोमवार का महत्व होता है धार्मिक मान्यताओं के अनुसार सावन के महीने ही मापार्वती ने भगवान शिब जी को पती के रूप में पाने के लिए कठोर तप किया था मापार्वती की कठोर तपस्या से प्रसन होकर भगवान शिब ने उन्हें पत्नी के रूप में स्वीकार किया था इस तरह से मा पार्वती का विवाह भगवान शिव के साथ हुआ ऐसे में सावन का महीना भगवान शिव और माता पार्वती दोनों का प्रिय महीना था इस कारण से सावन के महीने में पढ़ने वाले हर सोमवार का काफी महत्व होता है सावन का महीना और इसमें पढ़ने वाले सोमवार व्रत का सुहागिन महिलाओं और कुवारी कन्याओं के लिए बहुत ही खास होता है सावन सोमवार के दिन विवाहित महिलाएं दिन भर व्रत रखते हुए शिब जी और माता पार्वती की पूजा अर्चना करते हुए पती की लंबी अयू और सुक सम्रिद्धी की कामना करती है वहीं दूसरी तरफ सावन सोमवार का वरत कुवारी कन्याय शिप जी की पूजा करते हुए अपने लिए सुयोग्यवर की कामना करती है